राधे राधे। तीन गांठें, भगवान बुद्धकी प्रेरक कहानी। भगवान बुद्ध अक्सर अपने शिष्यों को शिक्षा प्रदान किया करते थे। एक दिन प्रातःकाल बहुत से भिक्षुक उनका प्रवचन सुनने के लिए बैठे थे। बुद्ध भग बुद्ध समय पर सभा में पहुँचे पर आज शिष्य उन्हें देखकर चकित थे, क्योंकि आज पहली बार वे अपनी हाथ में कुछ लेकर आए थे। करीब आने पर शिष्यों ने देखा कि उनके हाथ में एक रस्सी थी। बुद्ध ने आसान आसन ग्रहण किया और बिना किसी से कुछ कहे ये वे रस्सी में गांठें लगाने लगे। वहाँ उपस्थित सभी लोग यह देख देख सोच रहे थे कि अब बुद्ध आगे क्या करेंगे। तभी बुद्ध ने अब सभी से एक प्रश्न किया, मैंने इस रस्सी में तीन गांठें लगा दी हैं। अब मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि क्या यह वही रस्सी है जो गांठें लगाने से पूर्व थी? एक शिष्य ने उत्तर में कहा, गुरुजी, उनका उत्तर देना थोड़ा कठिन है। ये वास्तव में हमारे देखने के तरीके पर निर्भर है। एक दृष्टिकोण से देखें तो रस्सी वही है, इसमें कोई बदलाव नहीं आया। दूसरी तरह से देखें तो अब इसमें तीन गांठें लगी हुई हैं जो पहले नहीं थी, अतः इसे बदला हुआ कह सकते हैं। पर ये बात भी ध्यान देने वाली है कि बाहर से देखने में भले ही ये रस ये बदली हुई प्रतीत हो रही हो, पर अंदर से तो ये वही है जो पहले थी। इस इसका बुनियादी स्वरूप अपरिवर्तित है। सत्य है, बुद्ध ने कहा। अब मैं इन गांठों को खोल देता हूँ। यह कहकर बुद्ध रस्सी के दोनों सिरों को एक दूसरे से ऊपर खींचने लगे। उन्होंने पूछा, तुम्हें क्या लगता है, इस प्रकार इन्हें खींचने से क्या मैं इन गांठों को खोल सकता हूँ? नहीं नहीं, ऐसा करने से तो ये गांठें तो और भी कस जाएँगी और इन्हें खोलना और मुश्किल हो जाएगा, एक शिष्य ने शीघ्रता से उत्तर दिया। बुद्ध ने कहा, ठीक है, अब एक आखिरी प्रश्न बताओ, इन गांठों को खोलने के लिए हमें क्या करना होगा? शिष्य बोला, इसके लिए हमें इन गांठों को गौर से देखना होगा ताकि हम जान सकें कि इन्हें कैसे लगाया गया था और फिर हम इन्हें खोलने का प्रयास कर सकते हैं। मैं यही तो सुनना चाहता था। मूल प्रश्न यही है कि जिस समस्या में तुम फंसे हो वास्तव में उसका कारण क्या है। बिना कारण जाने निवारण संभव है?
मैं देखता हूँ कि अधिकतर लोग बिना कारण जाने ही निवारण करना चाहते हैं। कोई मुझसे ये नहीं पूछता कि मुझे क्रोध क्यों आता है। लोग पूछते हैं कि मैं अपने क्रोध का अंत कैसे करूँ। कोई यह प्रश्न नहीं करता कि मेरे अंदर अहंकार का बीज कहाँ से आया। लोग पूछते हैं कि मैं अपना अहंकार कैसे खत्म करूँ। प्रिय शिष्यों, जिस प्रकार रस्सी में ये गांठें लग जाने पर भी उसका बुनियादी स्वरूप नहीं बदलता, उसी प्रकार मनुष्य में भी कुछ विकार आ जाने से उसके अंदर से अच्छाई के बीज खत्म नहीं होते। जैसे हम रस्सी की गांठें खोल सकते हैं, वैसे ही हम मनुष्य की समस्याएँ भी हल कर सकते हैं। इस बात को समझो कि जीवन है तो समस्याएँ भी होंगी ही, और समस्याएँ हैं तो समाधान भी अवश्य होगा। आवश्यकता है कि हम किसी भी समस्या के कारण को अच्छी तरीके से जानें और निवारण स्वतः ही प्राप्त हो जाएगा। महात्मा बुद्ध जी की बात, महात्मा बुद्ध जी ने अपनी बात पूरी की। राधे राधे। अगर ये मेरी कहानी, ये अगर कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ कमेंट करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। राधे राधे। जय भगवान बुद्ध।